नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत कुमार सिंग, Advanced Excel Training Center, IPT Excel School से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस ओनलाइन वीडियो टिट्टोरियल में और हम discuss करने जा रहे हैं कुछ questions के answers और पहले बता दूँ कि हमारी classes online होती है live interactive zoom app के थुरू और आज हम discuss करने वाले हैं एक problem की ऊपर कि इस column में से हम कुछ count करेंगे between कुछ numbers पे कुछ conditions पे और एक questions हमारे एक subscriber ने पूछा है सुरंदर कुमार जी ने सुन्दर कुमार जी लिखते हैं कि I am not able to determine the result of count if or count if's formula of the questions which first column contain the server dates between these dates and second column have ampm and if date ampm then result should be 0.1 and still embedded then be the one मतलब कहने के मतलब है इनके पास कि इनके पास एक data है एक dates है और इन dates के आगे कुछ ampm लिखा हुआ है तो चाहते हैं कि जो ampm बला date है मतलब कि अगर ampm मतलब कि उसने half day काम किया है तो count में पूरा दिन ना आए और 0.5 day आए और मतलब कि आधा 1 divided by 2 है और जिसमें blank है इसमें पूरा दिन काम किया है तो उसकी counting जो है आपको पूरी आनी चाहिए तो चलिए इसको कैसे करते हैं देखिए अगर आपके ampm है तो इसके कई साथ तरीके है एक simple तरीका यह होगा कि हम format लगाएंगे इस पर count ips का count ips और हम criteria अपनी पहली criteria range को select करेंगे और criteria होगा greater than equal to और इसके साथ हम combine करेंगे 23 December then again comma हम again determine select करेंगे इसको और इसमें हम लिखेंगे less than equal to और इसके साथ हम combine करेंगे 23 January उसके बाद हम इसको यहाँ पर select करेंगे और इसमें criteria होगा is greater than zero और आपके सामने result और यहाँ नहीं से मुझे जाँ अठारा करना पड़ेगा अठारा है यहाँ पे जीरो आ रहा है तो इसमें एक मिड़ट मैं यहाँ पर सुझी डिता हूँ यहाँ पे है एक टू से एसमिंटी यहाँ भी एक टू से बी एक सस्मिंटी इसमें पहले में हमारा है इस दे ग्रेटर दैन इक्वल तो एफ एट ओके आफा नमबर and less than equal to f9 और b2 is b2, b7 is greater than 0 यहां हम इस पर not equal to 0 कर देंगे तो सही रहेगा यहां पर दिक्कत देथा हमने not equal to 0 कर दिया तो result हमारे सामने आ गया तो यह result क्या आया देखिए अगर मैं इसको फिल्ट रिजल्ट क्या लाया है मतलब कि इस देट के बिट्वीन का देट हमाँ फिल्टर लाया अभी सेम हम फॉर्मॉला यहां अपला ही करेंगे एक और फॉर्मॉला यहां पर और इसमें इस इकल टू जीरो हो जाएगा ब्लैंक सेल इट मींज जी तो यहां पर हम जीरो कर देता है् जीरो पे काउंन्ट नहीं किया इंट कमा ओपिन अंड कलोज बेंक बें करता हूंब तो अथारा ले लिया तो अब क्या कर रहे है कि डैट, प्लास और इसमें हम डिवाइड बाइट टू कर देते हैं इसमें ब्राइकर में पड़ेगा तो 33.5 इसका सम आया है अब इनको और सबको एकठा एक जगा इकठा एक जगा हम लिख देंगे तो कैसे लिखेंगे चलेता आता हूँ मैं इस फॉर्मूले को यहां से कॉपी करता हूँ और यहां जहां हमारा 10 है उसको हम ब्राइकेट में लेके इसको पेश करते हैं उसके बाद इस फॉर्मूले को ठाते हैं और जहां पर 9 है हमारा G9 वहां पर हम ब्राइकेट में लेके इसको पेश कर लिए और यहां पर पेश कर लिए तो यह हमारा आ गया कि हम दो डेट के बीट्वीन हम काउंट लिया उसमें हमने इसको ब्राइब करके जीरो कर दिया बाकि ब्लैंक को हमने काउंट करके उसको वन रहने दिया तो हमारे सामने है यहां पर जी टेन अधिक्कत हो गया एक मैं दोबाइब करता हूं रिजल्ट चेंज क्यों हो गांँ जीट इन इसको ब्राइकेट में डालेंगे ब्राइकेट हरजाने कारण ही रिजल्ट चेंज हो सकता है तो हमने बाइकेट में डाल लिया वह हम गलत कर रहे थे यह जो हम इसे उठाएंगे कॉपी कर दिया है और फिर हम इसको कॉपी कर देंगे और बाइकेट में हम इसकी डिजल्ट को भी पेस गलत कर रहे हैं तो इस तरह से इसको हम करते हैं तो अगर आपको डाउट हो तो आप अप कमेंट कर सकते हैं कि कमेंट पी रिप्लाई है मैं तो इस आप्डार κα्का कमेंट्स को हर कमेंट को मैं dallे पर सपाता क्योंकि मेरेzepास ओल्लेडी ली आप इस कारण से, इसमें मैं आपना नंबर स्क्रीन पर देता हूँ कि आप डारेक्टी मुझे से अपनी जो डाउट्स है, जो क्वेश्चन्स है, वो आप पूछ सकते हैं, इसमें हम आपके रिप्लाई करेंगे. आप मुझे कॉल कर सकते हैं, और हमारी live classes के लिए या हमारी pain drive के लिए आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मिना number स्क्रीम पर है, या description में है, वीडियो अच्छा लगा तो like कीजिए, subscribe कीजिए, आपने friends को share कीजिए और को doubt हो तो मुझे कॉल कीजिए.